इसके पिछले वीडियो में राउट्स और स्कीमा को क्रिएट किए थे। इस वीडियो में डेटा को डेटाबेस में स्टोर करेंगे। तो डेटा को डेटाबेस में स्टोर करने के लिए ये डॉक्स है, तो इसके हेल्प से सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको auth.js में जाना है। यहाँ पे आपको यूज़र मॉडल को इंपोर्ट करना है और जो आपके मॉडल में यूज़र का डेटा है या यूज़र का जो स्कीमा क्रिएट किए हैं उस स्कीमा को अपने डेटाबेस में स्टोर करेंगे। आपके यूज़र स्कीमा में नेम है, ईमेल है, पासवर्ड है, इन तीनों को फ्रंट एंड से डेटा को सेंड करेंगे आपके डेटाबेस में। तो यहाँ पे auth.js में यूज़र मॉडल को इंपोर्ट करना है और एक राउट क्रिएट करेंगे और जिसका मेथड रहेगा पोस्ट। किसी भी API URL से डेटा को गेट करना है तो गेट मेथड का यूज करेंगे और किसी भी URL से डेटा को पोस्ट करना है तो पोस्ट मेथड का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हमें डेटा को सेंड करना है तो यहाँ पे मेथड आपका पोस्ट रहेगा और यहाँ पे पाथ देंगे तो स्लैश पाथ रहेगा और कॉलबैक फंक्शन लेंगे जिसमें रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स रहेगा और फैट एरो करली ब्रैकेट और इसके अंदर कोड को लिखेंगे। यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी लिया गया है। जो भी आप फ्रंट एंड से डेटा सेंड करेंगे तो इस बॉडी में स्टोर होगा। यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यूज़ करके यहाँ से बॉडी से डेटा को एक्सेस किया जा रहा है। जैसे आप फ्रंट एंड से बॉडी में डेटा सेंड कर रहे हैं नेम, ईमेल और पासवर्ड, तो इस बॉडी में स्टोर हो जाएगा और यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यूज़ करके यहाँ पे एक्सेस किया जा रहा है। और एक वेरिएबल बनाया गया है यूज़र, और यहाँ पे यूज़र मॉडल का यूज़ किया गया है और यहाँ पे जो यूज़र का स्कीमा क्रिएट किए थे उसी पैटर्न पे फ्रंट एंड से डेटा सेंड किया जा रहा है। जैसे आप यूज़र स्कीमा में क्रिएट किए थे नेम, ईमेल और पासवर्ड, तो उसी पैटर्न से फ्रंट एंड से डेटा सेंड किया जा रहा है नेम, ईमेल और पासवर्ड। जो डेटा फ्रंट एंड से सेंड किया जा रहा है वो डेटा आपके बॉडी में आ गया और यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यूज करके इस बॉडी से डेटा को एक्सेस किया जा रहा है और यहाँ पे यूज़र के अंदर रिक्वेस्ट डॉट बॉडी कर दिया गया। तो जो डेटा फ्रंट एंड से आया है वो इस यूज़र में स्टोर हो गया। Then जो भी यूज़र का डेटा है वो इस यूज़र में स्टोर हो गया। तो जैसे नेम है, ईमेल है और पासवर्ड है तो इस यूज़र में स्टोर हो गया। अब इस यूज़र को हम डेटाबेस में सेव करेंगे। तो डेटा को सेव करने के लिए सेव मेथड का यूज करते हैं। तो यूज़र डॉट सेव करेंगे तो जो भी आपका यूज़र का डेटा है वो आपके डेटाबेस में स्टोर हो जाएगा। और यहाँ पे रिस्पॉन्स सेंड कर दिया गया रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, तो आपका रिस्पॉन्स दिखेगा जो आपके फ्रंट एंड से डेटा सेंड किया जा रहा है या बॉडी में डेटा सेंड किया जा रहा है। तो ये आपका राउट क्रिएट हो गया। Then body में डेटा सेंड करेंगे। तो बॉडी में डेटा सेंड करने के लिए थंडर क्लाइंट का यूज करेंगे और यहाँ पे यूआरएल को देंगे और यहाँ पे मेथड को पोस्ट करेंगे और यहाँ पे बॉडी में डेटा सेंड करेंगे, नेम, ईमेल, पासवर्ड, और यहाँ पे सेंड करेंगे तो डेटा सेव होगा। तो जब ये सेव होगा तो एक एरर आएगा, तो यहाँ पे ये एरर आएगा। तो उसके बाद आपको मिडिलवेयर यूज करना है। तो मिडिलवेयर index.js में यूज करेंगे। तो मिडिलवेयर यूज करने के लिए app dot use express dot J S N को यूज करेंगे तो ये एरर नहीं आएगा। तो यहाँ पे index.js में इस मिडिलवेयर को यूज करेंगे तो ये एरर चला जाएगा। और फिर से डेटा सेंड करेंगे तो यहाँ पे डेटा सेंड हो जाएगा और आपके MongoDB में कुछ इस तरह से दिखेगा। तो इसको प्रैक्टिकली करते हैं। तो आपको बैकएंड फोल्डर को VS Code में ओपन कर लेना है और यहाँ पे सर्वर को स्टार्ट करेंगे। तो नोडमोन, तो ये आपका सर्वर स्टार्ट हो गया और यहाँ पे डेटाबेस भी कनेक्ट हो गया। Auth.js में जाएंगे और राउट्स को क्रिएट करेंगे और यूज़र मॉडल को इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे यूज़र मॉडल को इंपोर्ट करेंगे। तो import user from single quoted double dot slash models और मॉडल्स के अंदर आपका यूज़र डॉट जे एस है, ठीक, ये इंपोर्ट हो गया। देन हमें एक राउट को क्रिएट करना है जिसका मेथड पोस्ट रहेगा। तो यहाँ पे पोस्ट करेंगे और पाथ स्लैश रहेगा और यहाँ पे कॉलबैक फंक्शन है और इसके अंदर रिस्पॉन्स सेंड करेंगे। तो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करेंगे और रिक्वेस्ट डॉट बॉडी करेंगे। तो जो भी आपके बॉडी से डेटा सेंड होगा वो इस कंसोल पे दिखेगा। तो एक बार बॉडी में डेटा सेंड करके देखते हैं। तो बॉडी में डेटा सेंड करने के लिए थंडर क्लाइंट पे जाएंगे, यहाँ पे एक न्यू रिक्वेस्ट लेंगे और इसमें यूआरएल देंगे। तो इसको कॉपी करते हैं और ये यूआरएल ऑथ के लिए है, तो एपीआई ऑथ ये हो गया। और यहाँ पे मेथड पोस्ट रहेगा और हेडर में content type application slash JSON करेंगे। तो कंटेंट टाइप आपका एप्लीकेशन स्लैश जेएसएन होगा और इस बॉडी में डेटा को सेंड करेंगे। तो सेंड करते हैं। तो यहाँ पे नेम सेंड करेंगे ये हो गया। तो जैसे ही आप सेंड करेंगे तो ये एरर आएगा, यहाँ पे अनडिफाइन बता रहा है। तो यहाँ पे आपको मिडिल वेयर को यूज़ करना है। तो मिडिल वेयर यूज़ करने के लिए ऐप डॉट यूज़ करेंगे और इसके अंदर Express.js का यूज़ करेंगे। तो इंडेक्स डॉट जे एस एन में यहाँ पे मिडिल वेयर का यूज़ करेंगे। इंडेक्स डॉट जे एस में जाएंगे और यहाँ पे कमेंट देते हैं मिडिल वेयर, ठीक, और ऐप लेंगे डॉट यूज़ और इसके अंदर Express.js देंगे। तो यहाँ पे आपका मिडिल वेयर यूज हो गया, देन ये एरर नहीं आएगा। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट को सेंड करते हैं तो यहाँ पे ये डेटा दिख रहा है। जो भी आपके बॉडी में डेटा है उसको अपने डेटाबेस में स्टोर करने वाले हैं। तो जो आप यूज़र मॉडल को क्रिएट किए हैं और उसके अंदर यूज़र स्कीमा को क्रिएट किए हैं, तो उसी पैटर्न से बॉडी में डेटा सेंड करेंगे और वो डेटा आपके डेटाबेस में स्टोर होगा। तो यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं कॉन्स्ट यूज़र इक्वल टू, यहाँ पे यूज़र मॉडल को लेंगे और यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी करेंगे। तो जो आपके बॉडी में डेटा आ रहा है वो आपके यूज़र मॉडल में आएगा और ये डेटा आपके यूज़र में स्टोर होगा और इस यूज़र डेटा को डेटाबेस में स्टोर करना है। तो यहाँ पे इस यूज़र को लेंगे तो यूज़र डॉट सेव मेथड का यूज़ करेंगे तो ये डेटा सेव हो जाएगा। और यहाँ पे रिस्पॉन्स सेंड करेंगे डॉट सेंड और इसके अंदर आपका रिक्वेस्ट डॉट बॉडी रहेगा। तो जो आप बॉडी में डेटा सेंड करने वाले हैं वो आपके डेटाबेस में सेव होगा। तो सेंड करके देखते हैं, आपके यूज़र मॉडल में नेम है, ईमेल है और पासवर्ड है। तो ये तीन फील्ड बॉडी में पास करने वाले हैं। तो यहाँ पे नेम हो गया, ईमेल देते हैं, ये हो गया, और पासवर्ड है, और पासवर्ड में 1 2 3 4 5 6 देते हैं, ये हो गया। अब यहाँ पे सेंड करते हैं तो यहाँ पे आपका रिस्पॉन्स दिख रहा है और स्टेटस ओके बता रहा है। तो ये डेटा आपके डेटाबेस में स्टोर हो गया है। तो MongoDB एटलस में आएंगे और इस डेटाबेस पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरह से ओपन होगा और इस ब्राउज कलेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये डेटा स्टोर हो गया। तो यहाँ पे टेस्ट में यूज़र कलेक्शन के अंदर ये डेटा स्टोर हो गया। एक दूसरा डेटा स्टोर करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं नेम को चेंज करता हूँ, यहाँ पे ईमेल भी चेंज करेंगे और पासवर्ड आपका सेवन एट नाइन रहेगा। ठीक, अब यहाँ पे इसे सेंड करते हैं तो ये सेंड हो गया। और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये डेटा स्टोर हो गया। ये आपका पहला डेटा है और ये आपका दूसरा डेटा है, तो दोनों स्टोर हो गया। और यहाँ पे यूज़र मॉडल में यहाँ पे यूनिक प्रॉपर्टीज़ का यूज़ किया गया है, जो कि आपका ईमेल यूनिक है। तो इसको देखते हैं कि ईमेल आपका यूनिक है कि नहीं। तो यहाँ पे इसे चेक करते हैं तो ये आपका ईमेल आपके डेटाबेस में स्टोर हो गया है और इसे फिर से डेटाबेस में स्टोर करते हैं तो इस पर सेंड करेंगे तो यहाँ पे ये एरर आ जाएगा। तो डुप्लीकेट की एरर कलेक्शन आया है। तो यहाँ पे ये यूनिक प्रॉपर्टी वर्क कर रहा है। तो इस वीडियो में आपको डेटा को कैसे स्टोर करना है ये आपको सिखाया गया है। नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे यूज़र का वैलिडेशन करेंगे, देन एक कंप्लीट राउट क्रिएट करेंगे और उस डेटा को अपने डेटाबेस में स्टोर करेंगे। तो इस वीडियो में आपने सीखा कैसे डेटा को डेटाबेस में स्टोर करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।